हेलो फुडीज, वेलकम तो मैं चैनल फुडीज डिलाइट, होप यू आ डूइंग वेल, जैसे कि आप सब जानते हैं मोहरम का महीना चल रहा है और मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ मोहरम की बहुत ही फेमस शर्बत की रेसिपी दूद का शर्बत, तो चलिए शुरू कर सबसे पहले हमें दूद उबालना है मैंने यहां पर एक लीटर दूद लिया है दूद जब उबल जाये तो हमें इसमें एड करना है हाफ कप शुगर अगर ज्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप अपने हिसाब से शुगर राट करें शुगर को दूद में अच्छे से डि थोड़े से चॉप किये हुए ड्राइ फ्रूट्स आपको जो ड्राइ फ्रूट्स पसंद है आप वो ड्राइ फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं और थोड़ा सा ही लाच्छी पाउडर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर ले हम ये शर्बत रोस फ्लेवर का बनाएंगे तो मैं मैं एट करोंगे फूटेबल स्पून रूपजा आप रोज सिरप भी आट कर सकते हैं इसे हम तीन से चार मिनट तक धीमे आज पर पकाएंगे हमें इसे ज्यादा गाड़ा नहीं होने देना है तीन से चार मिनट हो गए हमें इसे ज्यादा थिक नहीं करना है गैस का फ्लेम आफ कर दे और इसे थोड़ी देर तक थंड़ा होने के लिए रख दे शर्बत हमारा थंड़ा हो गया अब हम इसमें एड़ करेंगे थोड़े आइस क्यूप्स और थोड़े से रोस पेटल्स रोस पेटल्स के बहुत फायदे भी हैं और साथ ही इससे शर्बत दिखने में भी बहुत खुबसूरत लगता है और ये हमारा मोहरम स्पेशल दूद का शर्बत रेडी है इसे चिल्ड ही सर्व करें तभी इसका असली मज़ा आएगा तो आप भी इस इजी एंड डिलिशेस दूद का शर्बत को जरूर ट्राइक करें और हमें कॉमेंन सेक्शन में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले तब तक हम मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में